मुमेंट बेटा, घर जाना की जल्दी तो नहीं है. अब कुम कीजे? तुम्हें बहुत-बहुत मुभारक हूँ. किस बाद की मुभारक बाद? शादी की. वो तुझे बाबने निकाह पढ़ाया था, तब मुभारक बाद दे दी थी. बेशक, ऐसा ही हो थी. आज मैं तुम्हारे घर गया से, तुम्हारी बीवी से मुलाकात हुई. तुम्हें अपने उपर रशक आया, कि मैंने इस बच्ची का निकाह पढ़ाया. और मुभारक इस बाद की बेटा, कि तुम्हें अपने लिए बहत्रीन शरीक हयात का इत्खाब किया. आपकी बात की नफ़ी की जसारत नहीं कर सकता हमें लेकिन जो आप बेहन कर रहे हैं, ऐसी कोई खुबी नहीं है उसमें. बेटा, अल्ला का वादा है कि मैं अपने बंदे के आमाल के मताबिक उसे उसका शरीक हयात देता हूँ. नेक मर्दों के लिए, नेक मौरत, नेक भी बेहन तुम जैसे आला अखलाव और किर्दार के इनसान के लिए ऐसी ही शरीक हयात होनी चाहिए थी, जिसके दिल में खौफ खुदा भी है, और इनसानियत का दर्द भी है, तो इसका मतलब यह हुआ कि मैं अपने अल्ला को खुश नहीं कर पाए। उसकी नजर में नेक नहीं हूँ, उसकी दरगाह में, उसकी दरगाह में रद कर दिया गया हूँ तब ही तो, तब ही तो मेरे अल्ला ने मेरे नसीब में माया का साथ लिखती हूँ, जैसा मत कहो बेटा, जैसा नहीं कहो, तुम्हारा साथ मिलने के बाद उसकी आखों में जो यह बिनान में ने विल्हा है, वो मैं ही जानता है, उसने तुम्हारी खाते लिए, तुम्हारी चाहत के लिए अपना सब कुछ अल्ला की राह में गुर्बान करते है, ऐसी बच्ची चाहे जाने के इलावा, गदर करने के लायक है, तोका देरी है वो, किसे, मुझे, मेरे दिल में अपनी जगा बनाने के लिए, दिखावे की नेकियों को वसीला बना रही है, बिटा, हम कौन होते हैं किसी की नेकियों पर ये फैसला देने वाले, कि उसकी ये नेकी, दिखावे की नेकी है, देखे, अगर मैं उसकी हकीकत आपको बताऊ तो, तो यकीन मारी है, उसके बारे में जो राय आपने काहिम कर ली है, वो बदल जाएगी, अमेर बेटा तुम्हें उससे इतनी नफरत क्यों मना, वो तो अलना से मुहबबत करने वाली लड़की है, सब तखावा कर रही है, आप भूलगा है शायद, यह वो लड़की है जिसने जमाने भर में मुझे रुस्वा कर दिया था, जब वो दाओ नहीं चला तो अब नया भेरूप भर ली है उसने, मुमिन वेटा जो लम्हे मौजूद होता है ना इनसान का, वही उसका असल तारुफ होता, यही लम्हे मौजूद बहुत कीमती होता है, अल्ला के हाँ इसकी बड़ी एहमियत है, हम दुआ नहीं करते हैं कि ए अल्ला मेरा खात्मा बिल एमान कर दो, मुझे इस हाल में दुनिया से ले जाना कि वो हाल तुम्हारा पसंदीदा हाल है, जब लम्हे मौजूद ही अल्ला के नस्दीग भी सबसे बड़ा तारुफ है, तो हम कौन होते हैं किसी का माजी कुरे इतने मानी? और इससे बड़ी खुश्बक्ती और क्या होगी? कि अगर हमारी वजह से, तुम्हारी वजह से, किसी को हिदायत का रास्तर हो जाए? पॉमिन, बेटा, उसकी तरफ से अपना दिल साफते हैं. मन यारम, मन जानम, तु ही तोरे. मन यारम, मन जानम, मन जानम